तो आज मैं आप लोगो के लिए लेकर आई हूँ एक रिवीव वीडियो जो की होने वाला है आई सेडो पैलिक पे अगर आपको यह मेकप लूप अच्छा लग रहा है तो प्लीज मुझे कॉमेंट करके बताना अगर आपका इसका रेक्रियाशन चाहिए मतलब कि अगर आप मैंने कैसे किया है तो आप मुझे कॉमेंट सेक्षन में जाके बता सकते हैं मैं आप लोग के लिए ये मेकप लूप दुबारा से करके आऊंगी मेकप लूप वीडियो लेकर आऊंगी आप लोग के लिए तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं वीडियो स्टार्ट करने स इसकी outer packaging बहुत ही अच्छी है, cardboard packaging है, इसकी आप देख सकते हैं, black matte की outer packaging है, उसमें transparent, प्लास्टिक लगी हुई है, इसमें आप अराम से अंदर की जितने भी, जितने भी अंदर की ये shade है, आपको सब easily दिख जाएंगे, palette में आपको 3-4 shade range मिल जाएंगे, और इसमें मेरा palette number है 0-3, अब मैं आपको दिखा दू कि इसके पीछे क्या क्या मेंसन है, इसके पीछे मेंसन है, इसका manufacturing, expiry date, price, net weight और ये क्या क्लेम करता है, सब इसके पीछे यहां मेंसन है, आप easily यहां से पढ़ सकते हैं, चलिए मैं आपको बता दू कि इसकी क्या net weight है, क्या price है and all that, तो चल 599, और इसमें manufacturing है, इसका 5 2018, यानि की मई 2018 का बना हुआ है, और ये expired करेगा 5 2022, यानि ही 4 साल इसकी self life है, जो की बहुत जादा है, और net weight है यहां दियावा है 20 ग्राम, इसका net weight है guys, इसमें जितने भी eye shadow palette है, यह सब को मिला कि यह पूरा 20 ग्राम का है, and ये claim करता है, smooth and easy blending, ये claim करता है eye shadow, blend करने में बहुत असान है, आपको easily blend हो जाएगा, travel friendly है, इसका जो box दिया है, वो easily टूटने वाला नहीं है, and beauty तो बहुत अची है, मैंने खुद यूज कया, और मुझे यूज करते हुए, I think 6 month हो चुके है, और मैं इसे most of this party में, मैं इसे अपना यही palette यू प्सूरत, and बहुत अची palette है, guys, यह उपर से transparent, यह ढगा हुआ है, and पीछे से इस तरह से, और मैंने यह सारी चीजे जो आप यहाँ देख रहे हैं, वही सारी चीजे आप यहाँ पे भी देख सकते हैं, तो यह आपको रखने की कुछ खास ज़रूरत नहीं है, अगर आप इ पीछे सा पीछे का outer packaging है इसका, और आगे से यह plastic की cover है, और यह बहुत ही steady है, यह कोई चीफ सा case दिया हुआ है, आप यह कोई चीफ सा है, यह बहुत ही steady है, बहुत ही strong, आप sound सुन सकते हैं, बहुत ही strong, इसलिए टूटने वाली नहीं है, आप इसे आराम से अपने makeup box में कह भी लेके जा सकते हैं, जब आप फोलो गे इस palette को, तो सबसे पहले तो यह सारे simmer shade है, इसमें दो ही matte shade है, जिसे आप अपने crease पे लगा सकते हो, एक यह chocolate brown color का, और यह एक orange color का, यह orange tone में है, और यह एक chocolate brown color, यही दो shade है, जो इसमें matte है, और बाकि यह सारे simmer shade है, और इस सारे ही बहुत अच्छे हैं, और यह तीन जो दिया, एक highlighter है, ब्लसर, यह ब्रॉंजर है, और तीनों के तीनों का pigmentation बहुत अच्छा है, मैं अभी आपको check करके दिखा देती हूं, यह रहे ब्रॉंजर, guys आप देख सकते हो कितना अच्छा है, यह blush shade है, और यह और यह है highlighter, आप देख रहे हैं, और इसकी blendability भी देखो, आप कितनी अच्छी है, आप easily इसे blend कर साइसा नहीं कि कुछ हार्स रह जाएगा आपके face पे, या कुछ, आप इसे easily blend कर सकते हैं, और देखो, यह skin में एक तम से blend होगा, आपको पता भी नहीं चलेगा, कि मैंने कहाँ blush लगाया सिर्फ आपको सेर दीख रहा होगा, यहां कुछ और इंस सा दीख रहा है, यहां ब्राउं सा दीख रहा है, यह contour shade है, यह blush shade है, आप easily blend कर सकते हैं, स्कीन के साथ, यह बहुत अच्छी blend होती है, मैं खुद ही से use करती हूँ, यह बहुत अच्छी, आपका जो यह blush है, इसमें अब मैं बता दू, बात कर लेती हूँ, यह simmer palette, simmer eyes shadows की guys, सारे के सारे बहुत pigmented है, मैं आपको कुछ एक का swatch दिखा देती हूँ, मैं सब का, sorry, मैं सब का swatch तो नहीं दिखा पाऊंगी, बाकी मुचे जो पसंद आ रहा है, दो चार पांट सेड मैं आपको दिखा देती हूँ, यह देखिए guys, कितना अच्छा इसका pigmentation है, आप देख सकते हैं, कितना sign है, आप इसे easily, चलो, मैं के करके सभी दिखा देए आपको, आप देखो यह, oh my god, आप देख सकते हूँ, इसका pigmentation कितना अच्छा है, यह देखो, oh my god, आप देख सकते हूँ, यह golden, rose gold, brown, pink, थुरा सा यह, एकदम light pink color है, यह सारे simmer shadow, guys, total आपको इस eyeshadow palette में, 10 color जो है, आपको मिल जारे, simmer, and 2 color मिल रहा है, आपको matte, यह दोनों color जो है, आपको मिल रहा है, matte, जो कि बहुत ही pigmented, आपने तो सबका pigmentation देखा ही, मैंने आपको swatch भी दिखा है, और blend, आप blend करके भी दिखा है, कितना अच्छा blend होता है, और यह 3 जो आपको एक highlighter shade है, and blush shade है यह contour shade है, आपका जो आप इसे contour भी कर सकते हो, and जो deeper skin tone वाले है, highlighter भी इसे use कर सकते है, and आप इसे आपको अगर eye shadow के उपर top up करना है, तो भी आप इसे कर सकते हो, आप इसे बहुत सारे multiple way में use कर सकते हो, तो overall मैं कहूंगी कि यह palette, अपने price के साब से guys, बहुत अच्छा है, 599 है, लेकिन offer आप चेक करते रहोगे, तो offer में आपको जरूर यह 350 या 400 के अंदर आपको मिल जाएगी, और अगर आपको इसके लिए 600 भी pay करने पर रहे हैं guys, तो यह बहुत जादा नहीं है, चुकि जब आप eye shadow लेने जाते हो, अच्छे अच्छे ब्रांस के, तो बहुत म condition देखके, आप समझ सकते होगा, एक मैने से कितना यूज किया है, फिर मैं आप लोग एक्सामनीस का review लेकर आई हूँ, तो आप समझ सकते हो, अगर आपको यह pallet खरीदना है, तो आप वेट कर सकते हो, आप देख सकते हो, आप बहुत सारे साइट पे offer आते रहते हैं, आप किसाप से, अपने बजट किसाप से देख कर आप खरीद सकते हैं, तो यह रहा इस pallet का review और अची भी है, तो आप इसे ज़रूर खरीद सकते हैं, तो चलिए, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लग है, तो प्लीज लाइक कर देना, अगर पुरा वीडियो देखने के बा झाल झाल, झाल झाल